बहुत leaders लोग आकर मुझे कहते हैं कि महराज मुझे state जीतना है लेकिन अगर आपको काम शुरू करना है तो सब से पहले आप अपना गाउं जीतो अगर आप अपने गाउं में leader है, अगर आप अपने average council में leader है तब ही आप assembly में leader हो तो मैं अपने सब warriors को तीप्रा मौथा के warriors, seniors, YTF, तीप्रा बुरुई बदल, TWF, हमारे कर्मचारी सब को बोलना चाहता हूँ कि जो लोग बड़ा सपना देखते हैं सबसे पहले आपको खुद का गाउ जीतना है village council election अब October में होगा और November में पूरा India को clear होना चाहिए कि तीप्रासा ready है one last fight के लिए मैं अकेला आपके लिए fight कर रहा हूँ और मैं आपको सिर्व appeal करता हूँ कि ये fight गुबागरा का fight नहीं है ये fight हर तीप्रासा का है जिसने 70 साल से जिनको deny किया गिया है ये हमारा existence का fight है ये हमारा survival का fight है तो मैं आपको बोलना चाहता हूँ कि अगर हमें village council election जीतना है तो काम अब से शुरू होना पड़ेगा ये village council election हमारा semi final है और final assembly election है semi final जीतने के लिए पूरा तयारी शुरू कर दो और ये मत देखो कि कौन जीत रहा है कौन हार रहा है ये देखो कि हमारा जो greater tipra land का movement है जो constitutional solution का demand है ये कमजोर ना हो अगर हमने ये election जीता सेंटर को हमारे बारे तीपरासा के बारे सोच नहीं पड़ेगा बलाई नहांबाए